हेलो, इस वीडियो में हम XOR function के बारे में जानेंगे। ये जो स्टूडेंट है, ये हमारे पास ये स्टूडेंट दिए गए हैं और यहाँ पर ये फर्स्ट पेपर है, ये सेकंड पेपर है, ये थर्ड पेपर आगे दिए गए हैं। तो ये जो स्टूडेंट है पेपर थर्ड के लिए एलिजिबल है या नहीं है, इसको हम यहाँ पर समझेंगे। तो जो स्टूडेंट दो पेपर क्लियर कर चुके हैं उन स्टूडेंट को थर्ड पेपर देने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ये स्टूडेंट पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड यहाँ पे क्लियर कर चुके हैं, तो यहाँ पे इनको थर्ड पेपर देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये तो पहले से ही कंडीशन क्लियर कर चुके हैं, तो ये तो पहले से ही एलिजिबल है इसके लिए। इसके बाद आगे है फेल और उसके बाद यहाँ पे फेल लिखा हुआ है। तो अगर ये दोनों सिचुएशन में स्टूडेंट फेल हो जाता है, एलिजिबल नहीं है पेपर थर्ड को देने के लिए, क्योंकि ये पहले ही दोनों कंडीशनों में फेल है, तो ये थर्ड कंडीशन के लिए एलिजिबल नहीं है। अगला है, जैसे ये कंडीशन में यहाँ पे फेल दिया गया है और एक में पास दिया गया है, तो जो एक में फेल है और एक में पास है, यहाँ पे रिजल्ट आएगा ट्रू, क्योंकि वो यहाँ पे थर्ड पेपर दे सकता है। इसके बाद यहाँ पे ये फर्स्ट पेपर में यहाँ पे पास है, इसके बाद सेकंड पेपर में ये फेल है, तो यहाँ पर भी ये एक कंडीशन को क्लियर कर रहा है, तो ये इस सिचुएशन में यहाँ पे रिजल्ट में आएगा ट्रू। तो अब हम यहाँ पे XOR function को समझेंगे। तो यहाँ पे ये थर्ड पेपर दिया गया है, इसके यहाँ पे सेल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे XOR function को यूज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लगाया, इसके बाद यहाँ पे XOR लिखा, यहाँ पे XOR आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे लॉजिकल वन, तो लॉजिकल वन में हमने यहाँ पे फर्स्ट पेपर ये लिखा हुआ है, तो इस सेल पे क्लिक करेंगे। इस सेल पे क्लिक किया, इस सेल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाएगा ये बी थ्री, तो बी थ्री इसके बाद लिखेंगे इज इक्वल टू, यहाँ पे डबल कोट में लिखेंगे पास, डबल कोट में पास लिखा, इसके बाद डबल कोट बंद करेंगे। बंद करने के बाद फिर कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे ये लॉजिकल वन ये हो गया। अब हम यहाँ पे अगला देखो ये लॉजिकल टू, इसके बाद लॉजिकल थ्री, आगे आगे हम इसको करते जाएंगे। तो हमने यहाँ पे लॉजिकल टू ये चेक करना है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सी थ्री यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद सेम वही हमने यहाँ पे लिखना है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है इक्वल टू, इक्वल टू के बाद डबल कोट स्टार्ट किया और इसके बाद यहाँ पे पास लिखेंगे और फिर पास लिखने के बाद डबल कोट बंद किया। बंद करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद हमारे पास रिजल्ट में यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया, तो एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे फॉल्स यहाँ पे हमें रिजल्ट शो करेगा। तो फॉल्स इसलिए आया क्योंकि ये दोनों कंडीशनें ये क्लियर कर चुका है। पेपर फर्स्ट ये भी पास है और पेपर सेकंड इसमें भी पास है, तो ये दोनों में पास है, तो इसको थर्ड पेपर ये देने की लोड़ नहीं है, ये पहले से ही ये क्वालिफाई है, तो यहाँ पे ये फॉल्स आ जाएगा। इसके बाद अगला स्टूडेंट है, ये फर्स्ट पेपर में भी फेल है, सेकंड पेपर में भी फेल है, तो जो स्टूडेंट दोनों पेपरों में फेल है वो यहाँ पे हमें फॉल्स शो करेगा, क्योंकि ये आगे पहले ही दोनों में फेल हो चुका है, ये आगे थर्ड पेपर के लिए एलिजिबल नहीं है, तो यहाँ पे ये फेल आएगा। तो इस सिचुएशन में तो ये दोनों में पास हो चुका है, तो इसको यहाँ पे थर्ड पेपर देने की ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पे ये फॉल्स आ गया। लेकिन यहाँ पे ये ये जो स्टूडेंट है ये दोनों में यहाँ पे फेल है, तो दोनों में फेल है तो ये अगला पेपर देने के लिए यहाँ पे एलिजिबल नहीं है, तो यहाँ पे रिजल्ट पे आएगा फॉल्स। तो इसको देखने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे, ये ड्रैग किया, ड्रैग करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये फॉल्स आ जाएगा। इसके बाद ये अगला स्टूडेंट है, ये फर्स्ट पेपर में यहाँ पे फेल है लेकिन सेकंड पेपर में ये पास है, तो ये जो स्टूडेंट है ये थर्ड पेपर के लिए आगे यहाँ पे एलिजिबल है, तो यहाँ पे रिजल्ट में आ गया ट्रू। ये अगला है, ये भी एक में यहाँ पे पास है और एक पेपर में यहाँ पे फेल है, तो इसमें भी ये ट्रू रिजल्ट आएगा क्योंकि ये भी एलिजिबल है थर्ड पेपर देने के लिए। तो इस तरह से हम XOR function के ज़रिए ये निकाल सकते हैं कि कौन स्टूडेंट आगे एलिजिबल है और कौन स्टूडेंट यहाँ पे आगे एलिजिबल नहीं है, तो इसको हम XOR function के द्वारा निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने XOR function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।